नमस्कार, अब आप मौसम समाचार सुनिए। राजधानी दिल्ली में कनकनी बढ़ने से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। मौसम विभाग के मुताबिक बुधवार को उत्तर पश्चिम भारत में हल्की शीतलहर से लेकर गंभीर शीतलहर की स्थिति जारी रह सकती है और उसके बाद इसके समाप्त होने की आशंका जताई गई है। उत्तर पश्चिम और मध्य भारत में छिटपुट हल्की बारिश और मौसम के शुष्क रहने का अनुमान जताया गया है। इसके साथ ही दक्षिण में तमिलनाडु और केरल में कुछ स्थानों पर भारी बारिश के साथ हल्की से मध्यम बारिश होने की आशंका जताई गई है। राजधानी दिल्ली में गलन से लोगों की मुसीबतें काफ़ी बढ़ गई हैं। अधिकतम तापमान में चार डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। आज बुधवार को भी राजधानी में शीतलहर चलने और ठिठुरन बढ़ने के आसार जताए गए हैं। उत्तर पश्चिम दिशा से आई बर्फीली हवा ने दिल्ली में ठंड बढ़ा दी है। दोपहर को धूप नहीं निकलने से अधिकतम तापमान में बड़ी गिरावट देखने को मिली। अगले तीन दिनों तक बर्फीली हवा चलने से ठंडक लोगों को परेशान कर सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी दिल्ली वासियों को ठिठुरन महसूस होता रहेगा। आज अधिकतम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस जबकि न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने की आशंका जताई गई है। बिहार में भी सर्दी का सितम जारी है। लोग सर्दी से परेशान नज़र आ रहे हैं। मौसम विभाग ने पटना समेत राज्य के कई जिलों में बुधवार से ठंड में और बढ़ोतरी की आशंका जताई है। इसके साथ ही घना कोहरा भी लोगों को परेशान कर सकता है। अगले बहत्तर घंटों के अंदर राज्य में तापमान के तेज़ी से गिरने के आसार जताए गए हैं। 12 जनवरी से राज्य में शीतलहर का अलर्ट भी जारी किया गया है। ठंड को देखते हुए पटना, किशनगंज समेत कुछ जिलों में स्कूलों की टाइमिंग में भी बदलाव किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक पटना समेत राज्य के अधिकतर शहरों में अगले तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में और गिरावट दर्ज की जा सकती है। ऐसे में लोगों को और ज़्यादा ठंड का सामना करना पड़ सकता है। मौसम विभाग ने दो से चार डिग्री तक न्यूनतम तापमान में गिरावट का पूर्वानुमान जताया है। झारखंड में भी हल्का कोहरा छटते ही कनकनी वाली ठंड लोगों को परेशान करने लगी है। कोहरा के छटते ही तापमान में और गिरावट की आशंका जताई गई है। मौसम विभाग ने बताया है कि 11 जनवरी से राज्य में ठंड बढ़ सकती है। राजधानी रांची में सबसे अधिक ठंड टाटी सिल्वी इलाके में पड़ रही है। आने वाले दिनों में रांची के न्यूनतम तापमान में और गिरावट दर्ज की जा सकती है। 12 जनवरी तक अधिकतम 24 और न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाएगा। अभी सुबह में कोहरे और धुंध का असर दिखाई देगा, लेकिन बाद में आसमान साफ़ हो जाएगा। ठंड के साथ ही कोहरा भी लोगों को काफ़ी परेशान कर रहा है। राजधानी दिल्ली में मंगलवार की सुबह मध्यम श्रेणी का कोहरा छाया रहा। इसके चलते दिल्ली आने वाली 30 से ज़्यादा ट्रेनें प्रभावित रहीं। दिल्ली में अगले पाँच दिनों तक मध्यम श्रेणी का कोहरा छाए रहने के आसार जताए गए हैं। वहीं बिहार में भी कोहरे का असर देखने को मिल रहा है। उत्तर बिहार के साथ ही दक्षिण पूर्व एवं दक्षिण मध्य बिहार के कई शहरों में घना कोहरा होने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
राजधानी पटना में भी सुबह के समय घना कोहरा छाया रहेगा। कोहरे का असर फ्लाइट्स की उड़ान पर भी पड़ रही है। मंगलवार को पटना हवाई अड्डे पर पहला विमान लखनऊ से सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट पर लैंड किया और पहली फ़्लाइट दिल्ली के लिए बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर उड़ान भर सकी। एक दर्जन विमानों का परिचालन कोहरे की वजह से प्रभावित हुआ है। हैदराबाद, दिल्ली और रांची के विमानें रद्द रहीं। मंगलवार की सुबह रनवे की विजिबिलिटी 700 मीटर थी। दिल्ली से आने वाली इंडिगो की फ़्लाइट संख्या six E two seven six nine लगातार चौथे दिन रद्द रही। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ समेत कई जिलों में मंगलवार को बूंदाबांदी हुई। बारिश के चलते राज्य के तापमान में गिरावट भी दर्ज की गई। मौसम विभाग ने 10 जनवरी को प्रदेश में मौसम के शुष्क रहने की आशंका जताई है। 11 जनवरी को कई जिलों में हल्की बूंदाबांदी की आशंका जताई गई है। इस दौरान कई जिलों में घना कोहरा छाया रहेगा। 10 जनवरी को आगरा, अलीगढ़, अंबेडकर नगर, औरैया, अमरोहा, अमेठी, अयोध्या, आजमगढ़, बदायूं, बहराइच में घना कोहरा छाए रहने का अनुमान जताया गया है। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी के चलते यूपी का ज़्यादातर हिस्सा बर्फीली हवाओं की चपेट में है। बुधवार को आसमान में बादलों का असर रहने के कारण अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज हो सकती है। वहीं बर्फीली हवाओं के असर के चलते न्यूनतम तापमान में दो डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है, जिसके चलते पूरा पश्चिमी उत्तर प्रदेश शीतलहर की चपेट में है। मौसम समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।